So hello everyone welcome to FilmoPedia इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Morbius के पोस्ट के सीन्स के बारे में, जो कि ऑफिशियली sony की तरफ से release हुए हैं। हाँ, मूवी के release से पहले ही sony ने Morbius के पोस्ट के सीन्स को रुइन कर दिया है और स्पॉइल कर दिया है, वो भी ऑफिशियली। अभी रिसेंटली Morbius के डायरेक्टर सिनेमा ब्लेंड के साथ एक इंटरव्यू कर रहे थे, जहां पे Morbius के डायरेक्टर ने Morbius के पोस्ट के सीन्स रिलेटेड काफी सारे डिटेल्स इस इंटरव्यू में शेयर कर दिए। अब बेसिकली Morbius के डायरेक्टर ने Morbius के पोस्ट के scene को इस इंटरव्यू के दौरान ही स्पॉइल कर दिया। तो इस वीडियो में मैं Morbius के पोस्ट के सीन्स के बारे में बात करने वाला हूँ। सो अगर आपको भी Morbius के पोस्ट के सीन्स के बारे में जानना है तो आप इस वीडियो कंप्लीट देखते रहो। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले, ताकि जब भी मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। With that being said, let's get started. तो चलिए सबसे पहले Morbius के पोस्ट के सीन्स के बारे में बात करते हैं। तो बेसिकली Morbius के पोस्ट के scene में माइकल कीटन के वल्चर का एक काफी बड़ा रोल होता है। माइकल कीटन के जितने भी सीन्स को आपने ट्रेलर्स में देखा है, वो सारे सीन्स काइंड ऑफ मूवी से डिलीट हो गए हैं। और मूवी के लास्ट में हम देखते हैं कि माइकल कीटन का वल्चर mcu के यूनिवर्स से वेनम के यूनिवर्स में आ जाता है और वेनम यूनिवर्स के प्रिजन में आता है। पर बेसिकली वेनम यूनिवर्स के प्रिजन में क्योंकि माइकल कीटन के वल्चर के खिलाफ कोई भी सबूत मौजूद नहीं था, तो माइकल कीटन का वल्चर प्रिजन से छूट जाता है। ये था मूवी का मिड क्रेडिट scene. इसके अलावा मूवी के एंड क्रेडिट scene में हम माइकल कीटन के वल्चर को उसके सूट में देखते हैं और माइकल कीटन का वल्चर बेसिकली Morbius से मिलता है और वो दोनों बेसिकली टीम अप करते हैं अगेंस्ट spiderman. और बेसिकली ये पोस्ट का scene sony के सिनिस्टर सिक्स प्रोजेक्ट को टीज करती है। तो इस पोस्ट के scene के बाद काफी सारे सवाल हैं कि आखिर Morbius spiderman से बदला क्यों लेना चाहता है और आखिर Morbius माइकल कीटन के वल्चर के साथ टीम अप क्यों करेगा। इसके अलावा इस पोस्ट के scene से ये भी कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि आखिर no way home में डॉक्टर स्ट्रेंज ने जो स्पेल कास्ट किया था, उस स्पेल के कारण क्या विलन सिर्फ mcu के अंदर आ रहे थे या फिर mcu वाले विलन्स mcu से बाहर भी जा रहे थे। बेसिकली इस पोस्ट के scene ने no way home के डॉक्टर स्ट्रेंज वाले स्पेल को और भी ज्यादा कंफ्यूजिंग बना दिया है। इसके अलावा इस इंटरव्यू दौरान बेसिकली Morbius के डायरेक्टर ने कंफर्म किया कि Morbius वेनम के यूनिवर्स में ही एग्जिस्ट करती है और बेसिकली डॉक्टर स्ट्रेंज के स्पेल के कारण बहुत सारे विलन्स mcu के यूनिवर्स से वेनम यूनिवर्स में आए और वेनम यूनिवर्स से mcu के यूनिवर्स में गए। इसका मतलब डॉक्टर स्ट्रेंज के स्पेल में बहुत सारे लूपहोल्स थे जो कि हमें no way home में भी नहीं पता चले थे। इसके अलावा बेसिकली Morbius के डायरेक्टर से ये पूछा गया कि क्या वेनम के यूनिवर्स में कोई spiderman भी है, तो वेनम के डायरेक्टर का ये कहना था कि हाँ बिल्कुल वेनम के यूनिवर्स में एक spiderman है और उसके बारे में हमें काफी जल्दी पता चलेगा। तो इस कमेंट से आप ये तो अज्यूम कर सकते हो कि टॉम हॉलैंड का spiderman वेनम के यूनिवर्स में तो नहीं है, क्योंकि बेसिकली टॉम हॉलैंड का spiderman mcu के अंदर है। इसका मतलब वेनम के यूनिवर्स के अंदर सिर्फ दो ही spiderman हो सकते हैं, या तो एंड्रू गारफील्ड का spiderman या तो tobey maguire का spiderman, या फिर शायद sony सोच रहा है किसी नए spiderman को इंट्रोड्यूस करना उनके sony वर्स के लिए। पर I think sony ऐसा नहीं करने वाला है और I think Sony Andrew Garfield के spiderman के साथ या फिर tobey maguire के spiderman के साथ कंटिन्यू कर सकता है अपने यूनिवर्स के अंदर। बाकी आप मुझे कमेंट्स में लिखकर बताना ना भूले कि आपको Morbius का पोस्ट का सीन्स कैसा लग रहा है और क्या आप एक्साइटेड हो एक सिनिस्टर सिक्स वाली मूवी देखने के लिए। बाकी मुझे नहीं पता कि sony क्यों Morbius के पोस्ट के scene को मूवी के release से एक हफ्ते पहले ही स्पॉइल कर रहा है। I think क्योंकि वल्चर के सीन्स को Morbius ने 2020 के ट्रेलर्स में इंक्लूड किया था। और क्योंकि बेसिकली इस मूवी को एडिट किया गया है और Morbius के सारे सीन्स को मूवी के पोस्ट के scene में डाल दिया गया है, इसलिए I think Sony सोच रहा है कि क्योंकि ये मूवी दो साल पुरानी है और उन्हें इस मूवी पे बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं है, इसलिए बेसिकली sony इस मूवी को स्पॉइल कर रही है ताकि इस मूवी के कारण स्पाइडरवर्स और सिनिस्टर सिक्स को लेके थोड़ी और हाइप क्रिएट हो सके। बाकी क्योंकि अब Morbius के रिव्यूज काफी ज्यादा खराब आए हैं, इसके अलावा Morbius से रिलेटेड काफी सारे स्पॉयलर्स इंटरनेट पर ऑफिशियली निकाल दिए गए हैं sony के द्वारा, इसलिए मुझे लगता है कि Morbius की मूवी अच्छा परफॉर्म नहीं करने वाली है बॉक्स ऑफिस के अंदर और मोस्ट प्रोबेबली ये मूवी फ्लॉप भी होने वाली है। और I think Sony बिल्कुल केयर नहीं करता है Morbius की मूवी को लेके। I think Sony अब फोकस कर रहा है उसके मैडम वेब वाले प्रोजेक्ट पे या फिर क्रेवन द हंटर वाले प्रोजेक्ट पे, और मोस्ट प्रोबेबली sony ये फोकस कर रहा है कि कैसे वो एक स्पाइडर पर्सन को अपने यूनिवर्स में इंक्लूड कर सके। बाकी आप मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलें कि आखिर sony ने Morbius के पोस्ट के scene के डिटेल्स इंटरनेट पे ऑफिशियली शेयर क्यों किए मूवी की release से पहले। आप इस बारे में क्या सोचते हो ये मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलें। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। And as always thanks for watching.